Military Convoy लगातार गाजा पट्टी की तरफ बढ़ता हुआ और आपको कई इस तरह के जो Heavy Equipments है और साथ इसाथ जो Israeli Defense Forces के जवान है देखिए Ready to Fire Position में ये पूरी तरह से आगे बढ़ते हुए आपको बता दू कि ये लगातार गाजा बॉर्डर की तरफ इस तरह के हमें Special Forces और साथ साथ जो असला बारूद है सब कुछ मूव होता वा दिखाई दे रहा है और इस पूरे एरिया को कॉड़न कर दिया गया है गाजा के पास के जितने भी बड़े शहर है ओके और आपको दिखाए देगा सब लोगों को सब लोगों को यहां पर शेल्टर लेने के लिए कहा गय रॉकेट्स फइर के जा रहे हैं और हमें इसडाली फ़ोर्टस के साथ में यहां पर जुकने के लिए क्योंकि नज़्दीक में यहां पर कोई बंकर नहीं है ठीक एक पर आपको दिखाए दे रहा है की रौकेट्स जा गए गये हैं जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि यहाँ पर लगातार फाइरिंग की जा रही है और जैसे जैसे यहाँ पर नज़्दीक आ आते जाने गाजा बाडर के फान बोहत ज़्द सब्सक्राइएब मेरे केमरे में मान आपको पैंट करके दिखाएंगे इस्राइली डिफेंस फोर्सेस के जवान भी तुरंथ हमारे साथ में कवर ले चुके हैं और मतलब साफ है कि कुछ सेकेंड्स तक हमें ऐसे ही बैठे रहेना है अपने आपको बचाने के लिए और जैसे हम वाक्ट्रू कर रहे थे हमें रिपोर्ट फाइल कर रहे थे हमें रॉकेट्स की आवाज सुनाए दी और हमें भी तुरंट हमाफ किजिएगा देखे एक सोल्जर के हाथ में चोट भी लग गई है उसे खूना रहा है और इस तरह के 10 सिचुएशन के बीच में लगातार इस्जाली डिफेंस फोर्सेस कोशिश कर रहे हैं कि वह जल से जल जादा से जादा गाजा बॉर्डर के नजदीक जा पाएं और यही चीज हमें यहां पर देखने को मिल रही है इस पूरे एरिया को कॉड़न ओफ कर दिया गया है क्योंकि यह गाजा बॉर्डर के काफी नजदीक का एरिया है जो इज़ाली फोर्सेस आपको दिखाए देगा किस सरह से एक कॉन्वाइ में हैवी एक्रिप्मेंट्स के जैसे कि आपने देखा कि कुछी सेकेंट्स का समय मिलता है और जब फोर्सेस आगे बढ़ रही है ऐसे में और भी ज़्यादा गाजा की तरफ से रॉकेट्स दागे जा रहे हैं साब संकेत कि इसराइल की तरफ से जितनी भी बंबारी हो रही है हमास अपना सर नीचे जुका नहीं है जिसका आपने एक जलक अभी हमारे इस रिपोर्ट में देखा और जिस तरह से यहां पर फोर्सेस मूव कर रही है इस पूरे एरिया को कॉर्डन कर दिया गया है मेरे कैमर्मेंट मान आपको पैन करके दिखाएंगे यह जो एरिया जो इस तरफ जा रहा है मेरे अलाव नहीं है without accreditation without special permissions आप यह मान की चलिए की military के अलावा या military के लिए जो साजो सामान की जरूरत है उसके अलावा किसी को भी इस दिशा में बिल्कुल भी जाना अलाव नहीं है ना कि में दाई तरफ बलके मेरे कैमरमें मान आपको पैन करके दिखाएंगे देखे मेरे पीछे भी यहां पर पुलिस ने इस बैरिकेटिंग की हुए है इसके आगे वो जान नहीं दे रहे हैं और आप समझ जाईए कि अगर किसी भी दिशा में आप बढ़ रहे हो और इस तरह के चौरहे पर हो चौरहे में से दो रास्ते अगर बंद कर दिये गए हो तो फिर कोई बहुत ऑप्शन रहता नहीं है और ये इसलिए टैक्टिक्स अपनाई गई है इस तरह बढ़े तो फिर उन्हें बिल्कुल भी ना घुसने के लिए मौका मिले और अगर वह एक बार घुस जाए तो फिर उन्हें आगे जाने के लिए भी बिल्कुल मौका नहीं मिले वो दे इसको में जाने के लिए अलाउड है मेरे तरफ और मेरे पीछे बहुत ही जादा 10 सिच्वेशन है और आपने देखा कि कुछी सेकेंस का समय मिलता है यानि मतलब साफ है कि हमास अब भी लगातार फाइरिंग कर रहा है और इस्राइल को चुनौती दे रहा है कि जितनी बंब स्ट्रेंस पोर्सेस के ठीकानों पर दागे कंटिनियूसली जाएंगे कैमर मिर मान के साथ मैं आशिस सिंग गाजा बॉर्डर के पास से